नमस्कार, आप सबका स्वागत है मेरे channel ATOZDISHES Usha Korjani में। तो एक बार मैं फिर से आ गई हूँ आप सभी के लिए बहुत ही बढ़िया सी रेसिपी लेकर। आज आपके साथ मैं शेयर करने जा रही हूँ तुवेर दाना का पुलाव। खाने में बहुत ही बढ़िया लगता है और सर्दियों के मौसम में ये तुवेर बहुत ही बाज़ार में दिखने को मिलती है और सच्ची में इसका आप ये पुलाव बना के खाएंगे तो बहुत ही बढ़िया लगेगा। इसे Lilva Pulao भी कहते हैं। तो चलिए देर नहीं करते, बनाना शुरू करते हैं। तो तुवर दाना पुलाव बनाने के लिए सबसे पहले क्या-क्या हमें इंग्रेडिएंट्स चाहिए हम वो देख लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने 200 ग्राम तुवेर दाना ले लिए, जिसे मैंने अच्छे से साफ़ कर लिया है। उसके बाद यहाँ पे मैंने लिए हैं 100 ग्राम चावल। चावल मैंने नॉर्मली लिए हैं। उसके बाद यहाँ पे मैंने कुछ सब्जियाँ ली हैं। सबसे पहले उसमें लिया है एक प्याज और एक शिमला मिर्च। प्याज को मैंने इस तरह से टुकड़ों में कट किया है और शिमला मिर्च को मैंने लंबा कट किया है। फिर मैंने यहाँ पे लिया है टमाटर। यहाँ पे मैंने एक ही टमाटर लिया है जिसे मैंने टुकड़ों में कट कर लिया है। फिर मैंने यहाँ पे लिए है दो छोटे आलू जिसे मैंने इस तरह से टुकड़ों में कट कर लिया है। फिर मैंने यहाँ पे लिया हरा धनिया थोड़ा सा। उसके बाद यहाँ पे मैंने लिया है एक बड़ा चम्मच अदरक लहसुन की पेस्ट। अब यहाँ पे कुछ मैंने मसाले ले लिए हैं। उसमें सबसे पहले यहाँ पे मैंने लिया है एक बड़ा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच हल्दी पाउडर। इसके बाद यहाँ पे मैंने लिया है एक बड़ा चम्मच जीरा। जीरा लेने के बाद यहाँ पे मैंने लिया है नमक। नमक यहाँ पे मैंने स्वाद के अनुसार लिया है। उसके बाद यहाँ पे मैंने लिया है एक बड़ा चम्मच गरम मसाला। उसके बाद यहाँ पे मैंने लिया है एक बड़ा चम्मच घी। घी लेने के बाद यहाँ पे मैंने लिया है लास्ट में दो चम्मच तेल। तो यहाँ पे इंग्रेडिएंट्स ख़त्म होते हैं। चलिए बनाना शुरू करते हैं। ये जो पुलाव है आज हम कुकर में बनाने वाले हैं। तो यहाँ पे मैंने कुकर रख दिया है। अब इसके अंदर सबसे पहले हम डालेंगे तेल। तो यहाँ पे जैसे मैंने आपको बताया दो चम्मच तेल हमने डाल दिया है। अब इसके अंदर हम घी को डाल देंगे। मैं घी और तेल दोनों का इस्तेमाल कर रही हूँ। घी जैसे गर्म हो जाए तो इसके अंदर हम डालेंगे जीरा, फिर डाल देंगे प्याज। तो आप देख सकते हैं मैंने प्याज डाल दिया है। अब इसे चलाते हुए आपको थोड़ा सा पकाना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं प्याज को आपको लाल नहीं करना है, थोड़ा सा ये गुलाबी हो जाए तब तक ही आपको इसे पकाना है। फिर इसके अंदर आपको डाल देनी है अदरक लहसुन की पेस्ट। इसे भी इसके साथ ही आपको चलाते हुए भूनना है। अदरक लहसुन का थोड़ा सा कच्चापन है वो निकल जाए और इसकी एकदम बढ़िया तरीके से खुशबू आ जाए तब तक आपको इसे भूनना है। इसमें वक्त लगेगा एक से दो मिनट। फिर इसके अंदर आपको डालना है ये तुवेर दाना। इसे लिलवा भी कहा जाता है। ये 200 ग्राम है। इसे मैंने अच्छे से छील कर पानी से धोकर साफ कर लिया था। ये डाल देंगे।
इसे डालने के बाद अच्छे से मिक्स करके एक से दो मिनट तक इसे भी हम पका लेंगे। जैसे ये हम कुकर में बनाते हैं तो आसान तरीके से भी बन जाता है और टेस्टी भी बहुत लगता है। तुवर दाना को हमने भून लिया है एक से दो मिनट तक। अब इसके अंदर हम आलू और टमाटर दोनों डाल देंगे और इसे भी थोड़ा सा एक से दो मिनट तक भून लेंगे। सारी सब्जियों को आपको अच्छे से भूनना है और इसके बाद ही हम चावल को डालेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, जैसे ही मैंने तुवेर डाला था उसे भून लिया, फिर आलू टमाटर को भी डालकर एक से दो मिनट तक भून लिया था। अब सब मसाले डालेंगे। तो सबसे पहले मैंने लाल मिर्च पाउडर डाल दिया है, फिर डालेंगे हल्दी पाउडर, फिर डालेंगे गरम मसाला। गरम मसाला से फ्लेवर और टेस्ट दोनों ही बढ़िया आएगा। और इसके बाद डालेंगे स्वाद अनुसार नमक और इन सबको अच्छे से सबसे पहले हम मिला लेंगे ताकि जो सारे मसाले हैं ये लीलवा आलू टमाटर में अच्छे से मिल जाए। और इसे लगातार चलाते हुए हम एक से दो मिनट तक पका लेंगे ताकि जो सारे मसाले अच्छे से पक भी जाए, बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आ जाए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं सारे मसाले अच्छे से पक चुके हैं। अब इसके अंदर हम डालेंगे शिमला मिर्च। तो यहाँ पे मैंने एक छोटा सा शिमला मिर्च लिया है जिसे मैंने इस तरह से लंबे टुकड़ों में कट कर लिया है, वो डालेंगे और इसे हल्का सा इस तरह से मिक्स करके एक मिनट तक पकाएंगे। अब जब तक ये पक रहा है, यहाँ पे मैंने चावल को चार से पाँच पानी से धो लिया है और दस मिनट तक इसे भिगो दिया है। अब ये चावल को हम डाल देंगे कुकर में। हमारी सारी सब्जियाँ, सारे मसाले हैं अच्छे से पक चुके हैं, आप देख सकते हैं। तेल भी थोड़ा-थोड़ा आना शुरू हो चुका है। अब इसके अंदर हम चावल को डाल देंगे। आप देख सकते हैं चावल को हमने डाल दिया है। अब इसको डालने के बाद हम इसके अंदर ऐड करेंगे पानी। तो जिस कटोरे में हमने चावल लिए थे, यानी कि जिस बाउल में हमने चावल लिए थे, उससे दुगना आपको डालना है। मैं आपको दिखा देती हूँ। इससे मैंने ये जो चावल है हमने डाल दिया है। इसके बाद हमने पानी डाल दिया है और अच्छे से इसे मिला दिया है। आप देख सकते हैं इसी बाउल से मैंने राइस लिए थे और इसका दुगना मैंने पानी डाल दिया है। ये एकदम सही नाप है, आप ऐसे ही कीजिएगा जब भी आप बनाएं। तो पानी ऐड करने के बाद इसे हमने अच्छे से मिला लिया है, आप देख सकते हैं। अब इसके अंदर हम डाल देंगे हरा धनिया। हरा धनिया डालने के बाद इसे हम एक बार फिर से अच्छे से मिला लेंगे। आप देख सकते हैं बहुत ही बढ़िया सी खुशबू आ रही है। अब इसे ढककर हमें पकाना है, तो इस तरह से ढक्कन दे दीजिए और इसे दो सीटी आने तक आपको पका लेना है। तो लीजिए तैयार है एकदम बढ़िया सा कुकर में बनाया हुआ खिला खिला हमारा तुअर दाना का पुलाव, यानी कि लीलवा का पुलाव। तो आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही बढ़िया लगती है। इसे आप अचार के साथ खा सकते हैं, दही के साथ खा सकते हैं। तो ज़रूर ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए आपको ये मेरी रेसिपी कैसी लगी है। अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही, कल फिर मिलती हूँ न्यू रेसिपी के साथ। Thank you for watching.